ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel neti. मित्रों, आज बात करते हैं साप्ताहिक राशिफल की। दिनांक 16 चार 2021 से दिनांक 23 चार 2021 तक कैसा रहेगा हमारी 12 राशियों का भविष्य, इसके बारे में आज चर्चा करते हैं। शुरुआत करते हैं राशि चक्र की प्रथम राशि अर्थात मेष राशि से। इस सप्ताह स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, मौसमी रोग भी हो सकते हैं, आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, गृहोपयोगी वस्तुओं में वृद्धि होगी, संतान के संबंध में सुखद समाचार की प्राप्ति होगी। राशि चक्र की द्वितीय राशि अर्थात वृष राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक प्रगति होगी, रुके हुए धन की प्राप्ति हो सकती है, भू राजस्व संबंधी मामलों में शुभ होगा, विरोधी परास्त होंगे, देव दर्शन की अभिलाषा पूर्ण होगी। राशि चक्र की तृतीय राशि अर्थात मिथुन राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक उन्नति का कोई नया मार्ग प्रशस्त होगा, संतान के संबंध में किया जा रहा प्रयास सार्थक होगा, गृहोपयोगी वस्तुओं में वृद्धि होगी, धार्मिक यात्रा के योग बन रहे हैं। राशि चक्र की चौथी राशि अर्थात कर्क राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें, मौसमी जुकाम बुखार हो सकता है, आर्थिक उन्नति का कोई नया मार्ग प्रशस्त होगा, चली आ रही समस्याओं का अंत होगा, उपहार व सम्मान का लाभ प्राप्त होगा। राशि चक्र की पांचवी राशि अर्थात सिंह राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य में सुधार होगा, आर्थिक प्रगति होगी, जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य प्राप्त होगा, चली आ रही समस्याओं का अंत होगा, पारिवारिक दायित्वों की पूर्ति होगी, जुए व सट्टे से लाभ प्राप्त होगा। राशि चक्र की छठी राशि अर्थात कन्या राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, किसी कार्य के पूर्ण होने से आपके प्रभाव तथा वर्चस्व में वृद्धि होगी, किसी नई जिम्मेवारी का निर्वहन करेंगे, कारोबार में लाभ होगा, धार्मिक यात्रा के योग हैं। राशि चक्र की सातवीं राशि अर्थात तुला राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक प्रगति होगी, उपहार व सम्मान का लाभ प्राप्त होगा, कोई बड़ी खरीद कर सकते हैं, आकस्मिक धन लाभ हो सकता है, सप्ताहांत में कोई सुखद समाचार प्राप्त होगा। राशि चक्र की आठवीं राशि अर्थात वृश्चिक राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य में तेजी से सुधार होगा, आर्थिक प्रगति होगी, किसी कार्य के पूर्ण होने से आपके प्रभाव तथा वर्चस्व में वृद्धि होगी, चली आ रही समस्याओं का अंत होगा, कोई नई उपलब्धि प्राप्त होगी। राशि चक्र की नवी राशि अर्थात धनुराशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक उन्नति होगी, भू राजस्व संबंधी कार्यों में उत्तम समय है, उधार गया धन प्राप्त होगा, शासन सत्ता का सहयोग प्राप्त होगा, विरोधी परास्त होंगे, देव दर्शन की अभिलाषा पूर्ण होगी। राशि चक्र की दसवीं राशि अर्थात मकर राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, आर्थिक उन्नति होगी, परंतु आय और व्यय में संतुलन बनाकर चलें। बहुत समय से लंबित किसी कार्य के पूर्ण होने के संकेत मिल रहे हैं, किसी महिला अधिकारी का सहयोग प्राप्त होगा, धार्मिक यात्रा के योग हैं।
राशि चक्र की ग्यारहवीं राशि अर्थात कुंभ राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक प्रगति होगी, राजद्वार से उपहार व सम्मान का लाभ प्राप्त होगा, व्यापार में उन्नति होगी, नए अनुबंध प्राप्त होंगे। सप्ताहांत में कोई ऐसी बात हो सकती है जो आपके हित में न हो, देव दर्शन के योग हैं। राशि चक्र की बारहवीं राशि अर्थात मीन राशि, इस सप्ताह स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक विकास का कोई नया मार्ग प्रशस्त होगा, चली आ रही समस्याओं का अंत होगा, गृहोपयोगी वस्तुओं में वृद्धि होगी, किसी बड़ी उपलब्धि की संभावना है, आकस्मिक धन लाभ के संकेत मिल रहे हैं, देव दर्शन की अभिलाषा पूर्ण होगी। मित्रों, यह था हमारा साप्ताहिक राशिफल जो कि दिनांक 16 चार 2021 से दिनांक 23 चार 2021 तक हमारी समस्त 12 राशियों पर प्रभावी रहेगा। मित्रों,
अगर हमारे वीडियोज आपको अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।